Hello friends, welcome back in Agri Mantra channel, changing the way of thinking. Today we are discussing about agriculture current affair. Friends, आज के इस वीडियो में बात करेंगे जून मंथ के थर्ड वीक के इम्पोर्टेंट Agriculture Current Affairs, जो कि आपके upcoming NABARD, AFO and other agriculture competitive exam के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे 14 जून से लेकर 21 जून तक के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है, इसीलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और आप इस सेशन का PDF लेना चाहते हैं तो हमारे telegram channel से आप इस पूरे वीडियो का PDF ले पाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो स्टार्ट करते हैं आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन। सबसे पहले बात करेंगे Assam become the thirty six state and union territory to implement ONORC। इसका मतलब है one nation one ration card scheme. तो यहाँ पर आसाम 36वां राज्य बन गया है जहाँ पे one nation one ration card scheme launch कर दिया। अब तक टोटल 36 स्टेट और यूनियन टेरिटरीज में यहाँ पे one nation one ration card scheme launch कर दी गई है। ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट इफेक्ट है, यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं। यहाँ बात करेंगे Assam has become the thirty six state और union territory to implement one nation one ration card scheme. यहाँ पर बात करेंगे तो इस स्कीम के तहत होगा क्या कि अगर ये स्कीम इंप्लीमेंट हो जाती है किसी भी स्टेट में या फिर यूटी में, तो वहाँ पर जो फूड सिक्योरिटी की प्रॉब्लम है वो थोड़ा कम हो जाती है, प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करने में आसानी होती है। अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है, जैसे कोविड आ गया था उस टाइम पे, ये जो स्कीम है इससे काफ़ी ज़्यादा राहत लोगों को मिलती है। यहाँ बात करेंगे तो पिछले दो सालों की अगर हम बात करेंगे कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में जो ये स्कीम है one nation one ration card scheme, इसने बहुत अच्छा रोल प्ले किया है और सब्सिडाइज फूड ग्रेन प्रोवाइड की है under the scheme national food security act. तो यहाँ पर बेनिफिशरीज को डायरेक्ट फ़ायदा मिला है और जो माइग्रेंट थे, जो लोग इधर से उधर भग रहे थे, जिनके पास आश्रय नहीं था रुकने का, रहने का, तो उनके लिए भी इस योजना ने काफ़ी हेल्प की है। कहीं से भी लोगों ने अपना जितने भी कोटे का राशन है वो उनको कहीं से भी आधार से या फिर थंब इम्प्रेशन से मिल गया है। आगे बात करेंगे one of its kind citizen centric initiative in the country. ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा है, लिया गया है, जिससे होगा क्या कि लगभग 80 करोड़ बेनिफिशरीज को डायरेक्ट बेनिफिट मिला है इस स्कीम से।
जो कि आपको पता होगा after being initiated in August 2019। तो अगर हम इसका कंक्लूजन निकालें तो ये है कि one nation one ration card scheme काफ़ी अच्छी है, कहीं भी रहकर अपने राशन का कोटा का जो राशन है वो आप ले सकते हो with the help of biometric और आधार ऑथेंटिकेशन। और यहाँ पर आसाम जो है वो छत्तीसवां स्टेट और यूटी बन गया है जिसने अपने स्टेट में या फिर यूटी में one nation one ration card scheme launch की हो। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। आगे बात करेंगे China become the largest importer of Indian broken rice. तो भारतीय ब्रोकन राइस को इंपोर्ट करने वाला लार्जेस्ट कंट्री बन गया है चाइना अब तक का। तो कहने की बात है कि यहाँ पे जो चाइना है वो एक इमर्ज्ड लार्जेस्ट इंपोर्टर के तौर पे उभरा है, या फिर इसको बायर बोल सकते हैं, जिसने भारत से ब्रोकन राइस खरीदा हो। ठीक है, जो आपका ब्रोकन राइस होता है उस सबसे ज़्यादा जो आयात करता है वो चाइना करता है भारत का। और China take over the largest importer of broken rice in India which were the African country. और यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो चाइना इस टाइम पे लार्जेस्ट इंपोर्टर है राइस का, ब्रोकन राइस का, as a importer from India. यहाँ पर बात करेंगे तो 77% has been imported to China which is 16.34 lakh metric ton. तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर 77% यहाँ पर इंपोर्ट हुआ है चाइना में, जो कि लगभग 16.34 लाख मीट्रिक टन बनता है। और यहाँ पर इंडिया का जो टोटल एक्सपोर्ट है वो है दो सौ बारह दशमलव एक शून्य लाख मीट्रिक टन दो हज़ार इक्कीस बाईस का ये डेटा है, ये भी आपको याद रखना। मतलब टोटल का 7.7% जो चावल है, ब्रोकन राइस है, वो यहाँ पर चाइना को एज ए इंपोर्ट यहाँ पर चाइना ने किया है। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे in India 2021-22 total export of rice from India for basmati rice. अगर हम केवल बासमती राइस की बात करें तो जो टोटल एक्सपोर्ट हुआ है भारत का वो हुआ है 38.48 लाख मीट्रिक टन, जो कि कम है अगर हम 20-21 से बात करेंगे, क्योंकि 2020-21 में जो टोटल बासमती राइस का एक्सपोर्ट हुआ था भारत से वो हुआ था 46.30 लाख मीट्रिक टन। तो यहाँ पर ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो चाइना है वो लार्जेस्ट इंपोर्टर बन गया है इंडियन ब्रोकन राइस का। और यहाँ पर आप दो हज़ार बीस, सॉरी, इक्कीस और बाईस का टोटल इंडिया का एक्सपोर्ट निकाल सकते हैं। ये भी डेटा कहीं ना कहीं हेल्पफुल है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे बात करेंगे APEDA organise festival in Bahrain to boost export of mangoes. तो यहाँ पर बात हो रही है agricultural and process food product export development authority, जिसको अपीडा बोलते हैं, उसने एक ऑर्गेनाइज किया है आठ दिवसीय लॉन्ग मैंगो फेस्टिवल। तो आठ दिवसीय मैंगो फेस्टिवल आम के फेस्टिवल का यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन किया गया है, ऑर्गेनाइज किया गया है बहरीन में, ठीक है। तो बहरीन में यहाँ पे ताकि मैंगो के एक्सपोर्ट को बूस्ट मिल सके, इसलिए ये आठ दिवसीय मैंगो फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया गया है, जो कि बोल सकते हो अपीडा ने ऑर्गेनाइज कराया है। और यहाँ पर लगभग चौंतीस वैरायटी है मैंगो की, जो कि ईस्टर्न स्टेट से आती हैं, लगभग जैसे वेस्ट बंगाल, बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा और ऐसे ही कुछ स्टेट हैं। तो यहाँ पर बहरीन के अलग अलग आठ डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे इसको डिस्प्ले किया गया है, जो हमारे भारत के आम हैं अलग अलग स्टेट के। और अगर हम बात करेंगे तो ये बहरीन का अल जजीरा ग्रुप सुपर मार्केट है, वहाँ पर इसको डिस्प्ले किया गया है ताकि भारत के मैंगोज़ को और ज़्यादा एक्सपोर्ट किया जाए अलग अलग कंट्रीज़ में, लोगों को यहाँ का भारत का जो आम है उसके बारे में पता चल पाए, उसकी क्वालिटी के बारे में, उसके टेस्ट के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चल सके, इसीलिए यहाँ पर ये कोशिश की गई है अपीडा के द्वारा। यहाँ पर बात करेंगे तो मैंगो शो हुआ है बहरीन में as a part of APEDA new initiative. ये एक नया इनिशिएटिव है अपीडा का, जिससे होगा क्या, to explore international market for Indian mangoes under mango festival 2022। तो यहाँ पर इंटरनेशनल मार्केट को एक्सप्लोर करने के लिए और भारत के आम को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करने के लिए ही ये जो आठ दिवसीय मेला है, फेस्टिवल है मैंगो का, ये यहाँ पर ऑर्गेनाइज कराया गया था अपीडा के द्वारा। ये भी आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, अगर आपकी वीडियो पसंद आ रही है, हेल्पफुल लग रही है, तो वीडियो को अभी लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड के साथ शेयर करो। आज की वीडियो का टारगेट है केवल और केवल 300 लाइक्स का। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना। आगे बात करेंगे तो ministry of textile inaugurated the Lota shop in New Delhi. तो हमारे देश की राजधानी नई दिल्ली में मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल ने लोटा शॉप नाम से एक शॉप है जिसका उद्घाटन किया है, उसको इनॉग्रेट किया गया है। जानेंगे ये लोटा शॉप क्या है। तो recently the ministry of textile inaugurated the Lota shop at national craft museum New Delhi. ये क्वेश्चन आ सकता है कि लोटा शॉप कहाँ पर इनॉग्रेट किया गया है, तो वो है आपका national craft museum New Delhi में। किसने किया है, तो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल ने किया है। और तीसरा क्वेश्चन बनेगा कहाँ पर किया गया है, तो ये न्यू दिल्ली में किया गया है। और चौथा क्वेश्चन बनेगा कि इसको ओपन किस ऑर्गेनाइजेशन ने किया है या इंडस्ट्रीज़ ने किया है, तो ये क्या है, central cottage industries corporation of India limited, जिसको सी आई सी बोलते हैं, सॉरी सी सी आई सी बोलते हैं, जिसको पॉपुलरली आज के टाइम पे सेंट्रल कॉटेज इंडस्ट्रीज़ एम्पोरियम के नाम से जाना जाता है।
यहाँ पर बात करेंगे तो इसके अंदर नए नए अच्छे तरीके के हैंडक्राफ्टेड थे, जैसे बात करेंगे क्यूरियोस थे, और यहाँ पर बात करेंगे सोवेनीर थे, हैंडीक्राफ्ट थे, टेक्सटाइल थे, based on the traditional craft form of India. यहाँ पर बात करेंगे तो गवर्नमेंट यहाँ पर और जोर दे रही है ताकि वो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की तरफ आगे बढ़ सके, जिससे होगा क्या कि जो वहाँ का हैंडीक्राफ्ट सेक्टर है उसको भी कहीं ना कहीं यहाँ पर हेल्प मिलेगी और वो ग्रोथ कर पाएंगे। उनका जो कमाई का ज़रिया है उसमें कमाई उनकी बढ़ने के आसार बढ़ जाएंगे। तो कहीं ना कहीं उसको आगे ले जाने के लिए ही ये एक पहल है जहाँ पर लोटा शॉप इनॉग्रेट की गई है मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के द्वारा और ओपन की गई है सी सी आई सी, जिसको सेंट्रल कॉटेज इंडस्ट्री एम्पोरियम भी बोला जाता है। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अब बात करेंगे world biggest plant discovered off Australian coast. तो ऑस्ट्रेलिया के तट पर खोजा गया है दुनिया का सबसे बड़ा पौधा। ये बहुत ज़रूरी है आपको जानना, एज ए एग्रीकल्चर स्टूडेंट आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर बात करेंगे the world largest living plant has been identified in the shallow water of the coast of Western Australia. तो वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया के तट पर यहाँ पर सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा पौधा जिसकी खोज की गई है, इसके बारे में बात करेंगे। तो the sprawling sea grass, a marine flowering plant known as Posidonia australis, stretches for more than 112 miles 180 kilometer in Shark Bay, a wilderness area protected as World Heritage Site. तो यहाँ पर अकेले एक प्लांट ने समुद्र के भीतर घास का मैदान बना दिया है जो कि 180 किलोमीटर लंबा है, ये भी आपको याद रखना है। और एक शहर के बराबर इस पौधे का आकार है, मतलब एक शहर का आकार होता है उसके बराबर एक अकेले पौधे का आकार है जो कि खोजा गया है वैज्ञानिकों के द्वारा। और वैज्ञानिकों ने जेनेटिक टेस्टिंग के माध्यम से पता लगाया है कि पानी के भीतर ये फैला हुआ समुद्री घास मैदान दरअसल एक ही पौधे का है, या बोल सकते हो एक ही बीज से उत्पन्न है। और ये भी माना जा रहा है कि ये घास एक ही बीज से निकली है और 4500 साल में इतनी फैली है, मतलब 4500 साल पुराना ये पौधा है, ये भी आपको याद रखना है। और इसका जो सी ग्रास कवर है वो 200 किलोमीटर स्क्वायर में फैला हुआ है। तो कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट है ये जानना आपको, ठीक है। इसका नाम भी यहाँ पर आपको मैंने बता दिया है। और ये एक सी ग्रास टाइप का पौधा है, ये आपको याद रखना है, जो कि ऑस्ट्रेलिया के तट पर खोजा गया है, दुनिया का सबसे बड़ा पौधा। यहाँ से भी क्वेश्चन में भी जीके टाइप में बन सकता है एग्रीकल्चर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। आगे बात करेंगे rare Assam tea sold for rupees one lakh per KG. तो यहाँ पर एक ऑक्शन में आसाम की एक ऐसी टी है जिसको एक लाख रुपए पर केजी में बेचा गया है और किसी ने उसको ख़रीदा है। जान लेते हैं कौन सी वैरायटी है, कहाँ की बात है। तो यहाँ पर बात करेंगे तो पा भोजन गोल्ड टी, इसका जो नाम है वो है पा भोजन चाय, ठीक है, पा भोजन गोल्ड टी के नाम से जाना जाता है, जो कि एक रेयर वैरायटी है असम की, जो कि ऑर्गेनिक टी के नाम से भी जानी जाती है और ये असम के गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट में मिलती है। मंडे को यहाँ पर ये सेलिंग हुई है, जहाँ पर एक लाख रुपए का एक के जी ये चाय बेचा गया है, जो कि इस साल का सबसे हाईएस्ट है। और ये जो ऑक्शन हुआ था वो हुआ था जोरहट असम में। वहाँ पर इस पाभोजन गोल्ड टी को एक लाख रुपए पर केजी के हिसाब से एक संस्था है, एक कंपनी है, उसने इसको ख़रीदा है। तो जानेंगे अभी कौन इसको बनाता है, मतलब है कि कौन इसकी प्रोसेसिंग करता है, कौन उगाता है और किसने इसको ख़रीदा है। यहाँ पर बात करेंगे तो ए जोरहट टी ऑक्शन सेंटर, तो यहाँ पर एक टी ऑक्शन सेंटर है जहाँ पर ऑक्शन होता है, बोली लगाई जाती है। Official said the tea sold by Pabhojan organic tea estate, तो यहाँ पर इसको जो बेचा गया है वो बेचा गया है पाभोजन ऑर्गेनिक टी एस्टेट के द्वारा। और किसके द्वारा खरीदा गया है तो ईशा टी के नाम से है, जो कि एक आसाम बेस्ड टी ब्रांड है, उसने इसको खरीदा है। और Pabhojan gold tea offer a bright yellow liquor with a soothing after taste and made from the choicest second flush tip pluck. तो यहाँ पर ये सेकंड फ्लश टिप है जिसको प्लग करके चाय जो चाय है वो तैयार की जाती है और ये एक बहुत अच्छे तरीके का बेवरेज तैयार हो जाता है। और यहाँ पर जो सीईओ हैं ईशा टी के विजीत शर्मा, उन्होंने बोला है कि ये जो टी की वैरायटी है वो हेल्प करेगी हमारे कस्टमर को और ज़्यादा उत्साहित करने में, उनको एक अच्छा टेस्ट प्रोवाइड करने में। और एक फाइनेस्ट तरीके की टी ब्लेंड है जो कि आसाम से आती है, जो कि हमारे कस्टमरों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है, ये उनका कहना है। तो यहाँ से क्वेश्चन ये बन सकता है कि कौन सी वैरायटी है, उसका नाम क्या है, कहाँ पर उगाई जाती है और कितने रुपए केजी बेची गई है, ये सब के क्वेश्चन यहाँ पे बन सकते हैं। आगे बात करेंगे उससे पहले आपको बता दें कि अगर आपको इस सेशन का PDF चाहिए जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल रहा है तो वो आप हमारे telegram channel से ले सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। बाकी आप टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हैं Agri Mantra, तो वहाँ पर दस हज़ार पाँच सौ से ज़्यादा स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, वहाँ पर आप इस सेशन का PDF डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ पर अगर हम आगे बात करें तो यहाँ पर बात हो रही है कि stingray world largest fresh water fish, तो स्टिंगरे की बात हो रही है जो कि वर्ल्ड की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर फिश है जिसको खोजा गया है, डिटेल में जानेंगे। और आपको बता दें कि ये 4 मीटर की 300 किलोग्राम की मछली है, ये भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है। और अब तक की सबसे बड़ी मीठे पानी की मछली कंबोडिया में ये मिली है, इसके बारे में डिटेल में जान लेते हैं। तो ये जो स्टिंगरे है इसको कैप्चर किया गया है जून 13 2022 को। और आपको बता दें कि ये 4 मीटर लगभग है, इसकी जो लंबाई है वो 4 मीटर की है अगर हम स्नॉट से टेल तक इसको मापेंगे। और इसका जो वेट है वो अंडर 300 केजी है, जो कि एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया है। यहाँ पर आगे बात करेंगे तो stingray was captured under wonders of Mekong. तो मेकोंग के वंडर्स के लिए एक प्रोजेक्ट है कि मेकोंग के जो, जो अजूबे हैं, वंडर्स हैं, उसके तहत इसको कैप्चर किया गया है। मेकोंग क्या है, एक रिवर है जो कि ट्रांस बाउंड्री रिवर है, ईस्ट एशिया और साउथ ईस्ट एशिया में फैली हुई है। और बात करेंगे तो ये अगर पूरे विश्व की बात करेंगे तो 12वीं सबसे बड़ी रिवर है और एशिया की बात करेंगे तो तीसरी सबसे बड़ी रिवर है। इसी रिवर में ये जो मछली है वर्ल्ड की सबसे बड़ी मछली पाई गई है। यहाँ पर बात करेंगे तो एक जॉइंट प्रोजेक्ट चलता है कंबोडियन और यूएस रिसर्च का, उस प्रोजेक्ट के तहत जिसका नाम है वंडर ऑफ द मेकोंग, उसके तहत इस स्टिंगरे को कैप्चर किया गया है। और यहाँ बात करेंगे तो उससे पहले जो रिकॉर्ड था वो था 293 केजी मेकोंग में ही एक कैटफिश थी जिसका वजन था दो सौ तिरानवे केजी, लेकिन अब है 300 लगभग, ठीक है। तो ये ज़्यादा हो गया है, इसलिए अब जो रिकॉर्ड है वो बन गया है स्टिंगरे के नाम से। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो ये फोटो आप देख पा रहे होंगे, यही स्टिंगरे है। और यहाँ पर ये जो मेकोंग रिवर है, मैंने आपको बताया कि ये फ्लो करती है East Asia and South East Asia में, और ये 12वीं सबसे बड़ी और एशिया की तीसरी सबसे बड़ी रिवर है। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। आगे बात करेंगे तो agriculture loan NPAs rise by 15%। तो यहाँ पर रिपोर्ट्स आई हैं कि एग्रीकल्चर में जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट है उसका जो परसेंटेज है वो 15% से राइज हुआ है करंट ईयर में बात करेंगे तो। यहाँ पर बात करेंगे तो Ahmedabad base with the prolong monsoon and erratic rainfall. आप भी जानते हो कि मानसून इस बार लेट हो रहा है और जो रेनफॉल है वो इरेटिक वे में आ रही है, इरेगुलर वे में ये बारिश हो रही है, जिससे क्या हो रहा है कि बहुत सारे फार्मर हैं जिनको क्रॉप लॉसेस का आ, बोल सकते हो सफरिंग हो रही है, उनको सफ़र कर रहे हैं क्रॉप लॉस से, उनकी फसल बर्बाद हो रही है, ख़राब हो रही है। और इसका कहीं ना कहीं कारण है कि किसान समृद्ध नहीं है और वो अपने लोन को चुका नहीं पा रहा है, इसीलिए उनके जो लोन है वो बैड लोन में कन्वर्ट हो रहे हैं, जिससे एनपीए जो है वो बढ़ा है। यहाँ पर बात करेंगे तो consequently bad loan in the agriculture sector rose in for year financial year 2022। तो फाइनेंशियल ईयर 2022 में एग्रीकल्चर में जो बैड लोन है वो काफ़ी ज़्यादा स्पीड से बढ़े हैं। और अगर हम बात करेंगे तो according to the latest report by state level banker committee SLBC, तो यहाँ पर ये बोला गया है कि जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट हैं एग्रीकल्चर में एनपीए है वो जो है वो बढ़ा है 6,572 करोड़ 2021-22 के फाइनेंशियल ईयर में। इससे पहले जो बैड लोन था 2020-21 में वो था केवल और केवल 5696, जो कि सीधे सीधे 15% की बढ़ोतरी हुई है करंट फिस्कल ईयर में बैड लोन्स की, या फिर हम एनपीए भी बोल सकते हैं। तो एनपीए मतलब है कि जो दो किसान जो है वो 2-3 साल में 4 साल में उस, अ, लोन को चुका नहीं पाता है, तो उसके बाद जो उसका जो लोन है वो एनपीए में काउंट हो जाता है, वो बैड लोन में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसको भी आपको याद रखना है, काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें हैं और मुझे यहाँ तक उम्मीद है कि 2 साल बाद एनपीए में कन्वर्ट हो जाता है अगर किसान 2 साल तक उस लोन को ना चुकाए तो। आगे बात करेंगे तो poor monsoon could spell disaster for India's agriculture based economy से एक्सपर्ट। तो यहाँ पर जो पुअर मानसून इस बार अभी तक लग रहा है और इस वजह से इंडियन एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी है वो कहीं ना कहीं इस बार ग्रसित हो सकती है, उसमें हानि के चांसेस बढ़ गए हैं। देखना होगा आगे क्या होता है, ये एक्सपर्ट ने बोला है। तो New Delhi already reeling under the after effect of tormenting heat waves and India cannot afford to have a poor monsoon which could be spelled disaster for agriculture based economy. तो ये एक डिजास्टर के तौर पर उभरा है पुअर मानसून अपनी एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी में, ये एक्सपर्ट का कहना है। और यहाँ पर अगर मानसून अभी भी जल्दी से नहीं आया तो बहुत ज़्यादा दिक्कतें, फूड पे इन्फ्लेशन हो सकता है, महंगाई बढ़ सकती है, फूड सिक्योरिटी भी इंश्योर नहीं हो पाएगी अगर मानसून अच्छे से नहीं आया तो। मानसून की बात करेंगे तो अगर मानसून आता है तो इससे 70% कंट्री में एनुअली रेनफॉल होती है और जो नेट सोन एरिया है उसका 60% पर इरिगेशन होता है, ये भी आपको याद रखना है। मतलब टोटल का, टोटल नेट सोन एरिया का 60% इरिगेशन रेनफॉल से, मानसून रेनफॉल से होता है, ये भी आपको याद रखना है। और यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो bad monsoon invariably means bad crop production और इन्फ्लेशन। अगर बैड मानसून रहेगा तो बैड क्रॉप प्रोडक्शन रहेगा और इन्फ्लेशन बढ़ेगा, महंगाई बढ़ेगी खाद्य पदार्थों पे, भोज्य पदार्थों पे। तो ये कहीं भी अच्छे साइन नहीं दिखते हैं, इसीलिए ये हम दुआ कर सकते हैं कि मानसून इस बार अच्छा रहे, जल्दी से आ जाए, ताकि किसानों को राहत मिले, जिससे देश को राहत मिले। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अब बात करेंगे ban of wheat export from India. तो आपको पता होगा कि भारत ने जब से वीट के एक्सपोर्ट पे बैन लगाया है उसके बाद काफ़ी देशों, दो, सॉरी, काफ़ी देशों ने भी भारत का वीट लेने से मना कर दिया है और उनके इंपोर्ट को कहीं ना कहीं सस्पेंड किया है। तो हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर पॉलिटिकल चीज़ें भी होती हैं, लॉजिकल चीज़ें भी होती हैं, उसका भी इफेक्ट कहीं ना कहीं देखने को मिलता है। क्योंकि जब से भारत ने 14 मई के, आपको पता होगा कि नोटिफिकेशन आया था फोर्टीन ऑफ मई को, जहाँ पर बोला गया था कि भारत अब गेहूं का निर्यात नहीं करेगा, उस पर प्रतिबंध उन्होंने लगा दिया था। उसके बाद कई देशों ने अपनी तरफ से भी प्रतिबंध लगाया है कि वो भारत का गेहूं इंपोर्ट नहीं करेंगे। तो यहाँ पर बात करेंगे तो अभी हाल ही में यूनाइटेड अरब अमीरात यूएई ने यहाँ पे सस्पेंड किया है wheat and flour from grain originating in India, उसके री एक्सपोर्ट को चार महीने के लिए निलंबित कर दिया है, या बोल सकते हो सस्पेंड कर दिया गया है भारत के गेहूं को इंपोर्ट के लिए यूएई में। और ये क्या है कि अगर यूएई नहीं लेगा तो यूएई के थ्रू अदर कंट्रीज़ में होके जाता है हमारा गेहूं, वो भी नहीं पहुंच पाएगा, इससे भी कुछ लॉस हो सकते हैं। अगर यूएई लेता है तो यूएई के साथ और भी कंट्रीज़ को जो गेहूं वहां से निकल के जाता है तो उसके लिए वो रास्ता साफ हो जाता है। लेकिन अगर यूएई ने मना किया, इसका मतलब है कि अदर कंट्रीज़ को भी हम गेहूं नहीं दे पाएंगे, ये भी आपको याद रखना है। आगे बात करेंगे तो the development comes a month after India banned wheat export. तो आपको बताया, जैसा मैंने आपको बताया कि ये जो आ, बोल सकते हो ये जो कदम उठाया गया है यूएई के द्वारा, वो जब उठाया गया जब भारत ने वीट एक्सपोर्ट को बैन कर दिया था चौदह मई को, ये भी आपको याद रखना है। और यहाँ पे बात करेंगे तो India is the world second biggest wheat producer after China. China के बाद भारत दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है गेहूं का, ये भी आपको याद रखना है। But it account for less than one percent of global wheat rate. तो लेकिन ग्लोबल वीट रेट का ये वन परसेंट से भी कम है। तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि यूएई ने भी यहाँ पर सस्पेंशन दे दी है गेहूं के री एक्सपोर्ट के लिए। अब बात करेंगे आज के स्पेशल क्वेश्चन की, लेकिन उससे पहले बात करेंगे पिछले वीडियो में पूछे गए क्वेश्चन के आंसर के बारे में। क्वेश्चन था what is the theme of World Ocean Day 2022। तो वर्ल्ड ओशियन डे 2022 का थीम क्या है ये आपको याद रखना है। तो इसका आंसर है revitalisation collection action for the ocean, collective action for the ocean, ये इसका सही आंसर है। काफ़ी स्टूडेंट ने सही आंसर किया था इस क्वेश्चन का। अब बात करेंगे आज के स्पेशल इस क्वेश्चन का, जिसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है। Which state has approved to set up Pilibhit Tiger Protection Foundation? तो यहाँ पर किस स्टेट ने अप्रूवल दिया है कि वो सेटअप करेगा Pilibhit tiger protection foundation? Option है उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश और सिक्किम। इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है। उम्मीद करते हैं आपको आंसर आता होगा, तो जल्दी से टाइप कीजिए आंसर और भेज दीजिए हमारे चैनल पर। हम आपके वैल्यूएबल कमेंट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो ये था आज का इंपॉर्टेंट सेशन। उम्मीद करते हैं सेशन पसंद आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो। आज की वीडियो का टारगेट है केवल और केवल 300 लाइक्स का। अगर आप इसका PDF चाहते हैं तो हमारे telegram channel पर जाकर इसका PDF डाउनलोड कर पाएंगे, या फिर आप टेलीग्राम पर सर्च कर सकते हैं, या फिर हमारे लिंक पे जाकर भी telegram channel से जुड़ सकते हैं। तो आज तक के लिए बस इतना ही। मिलते हैं एक और लास्ट वीक ऑफ जून के इंपॉर्टेंट Agriculture Current Affairs के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।